नमस्कार, मैं एडवोकेट नरेश कुदाल आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल Vidhan ka Gyan पर। दोस्तों, power of attorney यानी मुख्तारनामा बहुत ही यूजफुल और इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है। हम जब भी कोई काम खुद करने में कंफर्टेबल नहीं होते तो हम किसी को power of attorney देकर हमारी तरफ से वो काम करने के लिए ऑथोराइज कर देते हैं। Power of attorney क्या है, कितने टाइप की होती है और कैसे तैयार करवाई जाती है, इस टॉपिक पर हमारे चैनल पर वीडियो पोस्ट किया हुआ है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया जा रहा है, वो वीडियो भी आप ज़रूर देख लें। हमारे उस वीडियो के बाद काफ़ी लोगों ने पूछा कि सर, power of attorney देने के बाद क्या उसको कैंसिल भी किया जा सकता है, और अगर हाँ तो कैंसिल करने के लिए क्या प्रोसेस होगी। तो आज के वीडियो में हम इन्हीं चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि power of attorney को किस प्रकार से कैंसिल किया जा सकता है। दोस्तों, power of attorney कई टाइप की होती है और अलग-अलग टाइप की power of attorney को कैंसिल करने के लिए प्रोसेस में भी थोड़ा-थोड़ा अंतर होता है, इसलिए पूरे वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखना ताकि आपको इस सब्जेक्ट पर क्लियरिटी मिल सके। दोस्तों, ऐसी ही जानकारियां आपको रेगुलर मिलती रहे, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। Power of attorney cancel कैसे होगी, इसके लिए सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि कैंसिल करने के पर्पज से power of attorney होती कितनी टाइप की है। समझने में इजी हो सके इसलिए हम power of attorney को मेनली तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। पहली जो किसी निश्चित टाइम के लिए दी गई है, दूसरी वो जो revocable यानी कि खंडनीय है, और तीसरी Irrevocable Power of Attorney जिसका खंडन नहीं किया जा सकता हो। पहली दोनों टाइप की power of attorney यानी कि जो power of attorney किसी निश्चित टाइम के लिए दी जाती है या जो revocable है वो registered भी हो सकती है और unregistered भी, क्योंकि इस टाइप की power of attorney का registration compulsory नहीं है। लेकिन तीसरी टाइप की यानी Irrevocable Power of Attorney, उसका registered होना ज़रूरी है। ये तो आप जानते ही हैं कि जो व्यक्ति power of attorney देता है उसको प्रिंसिपल कहा जाएगा और जिसके फेवर में power of attorney दी जा रही है उसको एजेंट कहा जाएगा। जो power of attorney किसी निश्चित टाइम के लिए दी गई है वो टाइम पूरा होते ही अपने आप कैंसिल मानी जाती है। इसके लिए power of attorney में स्पेसिफिक क्लॉज लिखा जाता है कि ये power of attorney इतने टाइम के लिए वैलिड रहेगी और उसके बाद अपने आप कैंसिल हो जाएगी। लेकिन अगर प्रिंसिपल यानी power of attorney देने वाला व्यक्ति टाइम पूरा होने के पहले भी power of attorney को कैंसिल कराना चाहे तो वो ऐसा कर सकता है। अगर कोई प्रिंसिपल ऐसी power of attorney को टाइम पूरा होने के पहले कैंसिल करना चाहता है या कोई और power of attorney जो registered नहीं है उसे कैंसिल करना चाहता है तो एजेंट के नाम एक नोटिस भिजवाना होता है, जिसमें स्पेसिफिकली मेंशन करना होगा कि प्रिंसिपल उसे आगे के लिए पावर नहीं देना चाहता और उसके फेवर में एग्जीक्यूट की गई power of attorney को तुरंत प्रभाव से कैंसिल किया जाता है। साथ ही ये भी लिखना होगा कि नोटिस मिलने के बाद अगर एजेंट उस power of attorney का यूज करते हुए कोई भी काम करता है तो उसके कामों के लिए प्रिंसिपल की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी, बल्कि एजेंट व्यक्तिगत रूप से जिम्मेदार माना जाएगा। नोटिस के साथ ही एक आम सूचना भी उस एरिया के डेली न्यूज़पेपर में देनी होती है, जिसमें power of attorney की डिटेल यानी प्रिंसिपल और एजेंट के नाम पते, power of attorney की डेट और एजेंट को भेजे गए नोटिस की डेट लिखते हुए बताना होता है कि उक्त power of attorney को कैंसिल कर दिया गया है। इसलिए अगर एजेंट ऐसी power of attorney को यूज़ करता है तो प्रिंसिपल की कोई ड्यूटी नहीं होगी। लेकिन अगर power of attorney registered करवाई हुई है तो उसे केवल नोटिस से कैंसिल नहीं किया जा सकता, बल्कि नोटिस देने के पहले जिस सब रजिस्ट्रार ऑफिस में power of attorney करवाई गई है उसी ऑफिस में उसकी कैंसिलेशन डीड बनवाकर रजिस्टर्ड करवानी पड़ती है। अब इसमें दो परिस्थितियां हो सकती हैं। अगर एजेंट जिसके फेवर में power of attorney दी हुई है वो कोऑपरेट करता है, तब तो प्रिंसिपल और एजेंट दोनों के साइन करवाते हुए कैंसिलेशन डीड को रजिस्टर्ड करवाया जा सकता है और ऐसी स्थिति में एजेंट को कोई नोटिस देने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। कैंसिलेशन डीड रजिस्टर्ड करवाने के बाद केवल न्यूज़पेपर में पब्लिक नोटिस देना पर्याप्त है। लेकिन कई बार ऐसी स्थिति भी हो सकती है कि एजेंट कोऑपरेट नहीं करता हो और सब रजिस्ट्रार ऑफिस में आने से मना कर देता है, तो प्रिंसिपल अकेले को भी ये अधिकार है कि वो कैंसिलेशन डीड का रजिस्ट्रेशन करवा सकता है। ऐसे में कैंसिलेशन डीड रजिस्टर्ड करवाने के बाद उसकी एक कॉपी नोटिस के साथ एजेंट को भेजनी चाहिए और न्यूज़पेपर में पब्लिक नोटिस भी दे देना चाहिए। अब लास्ट में बात करें Irrevocable Power of Attorney की, तो इसके नाम से ही जाहिर है कि इसे कैंसिल नहीं किया जा सकता। लेकिन Irrevocable Power of Attorney के लिए ये ज़रूरी है कि उसमें एजेंट से कोई प्रतिफल प्रिंसिपल ने लिया हो। केवल केवल Irrevocable लिख देने से power of attorney का ये नेचर नहीं मिलता, बल्कि ये ज़रूरी है कि एजेंट ने कोई रकम या अन्य रूप में कोई प्रतिफल प्रिंसिपल को दिया हो जिसके बदले में power of attorney दी गई हो। तो अगर irrevocable power of attorney legal है तो उसे कैंसिल नहीं किया जा सकेगा, लेकिन अगर वो लीगल नहीं है तो जो प्रोसीजर पहले registered power of attorney के कैंसिलेशन के लिए बताई उसी प्रोसेस से इसको भी कैंसिल करवाया जा सकता है। दोस्तों, उम्मीद है आप समझ पाए होंगे कि power of attorney को कैसे कैंसिल किया जा सकता है। लीगल सब्जेक्ट पर वीडियोस कई बार समझने में थोड़े मुश्किल हो सकते हैं, ऐसे में मेरी रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को ध्यान से दो बार देख लें।
रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमें Facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। और अगर इसके अलावा भी आपके कोई सवाल हों या फिर आप अपने किसी मैटर पर मुझसे राय लेने के लिए बात करना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों पर WhatsApp करके कॉल बुक भी करवा सकते हैं। ऐसी ही जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।